हरे कृष्णा, राधे राधे कृष्ण दासी के चैनल में आप सब मित्रों का स्वागत है और आप सब कैसे हैं? कान्हा जी कृपा से आप सब ठीक होंगे। तो हैप्पी पुत्रदा एकादशी पुत्रदा एकादशी की सभी मित्रों को ढेर सारी बहुत सारी बधाई हो। तो चलिए जी, अब मैंने तुलसी हाथ में ले लिया, पुष्प भी ले सकते हो और तिल भी ले सकते हो, ठीक है जी। तो श्रीमन नारायण नारायण नारायण, भजमन नारायण नारायण नारायण, लक्ष्मी नारायण नारायण नारायण, गोविंद नारायण नारायण नारायण। बोलो लक्ष्मी नारायण भगवान की जय। युधिष्ठिर बोले, श्री कृष्ण, अब आप कृपा करके शुक्ल पक्ष की एकादशी का महत्व बताइए, उसका क्या नाम है, कौन सी विधि है तथा उसमें किस देवता का पूजन किया जाता है। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, राजन, पौष के शुक्ल पक्ष की जो एकादशी है उसे बतलाता हूँ, सुनो। राजन, पूर्वोक्त विधि से ही यत्न पूर्वक इसका व्रत करना चाहिए। इसका नाम पुत्रदा है। यह सब पापों को हरने वाली उत्तम तिथि है तथा समस्त कामनाओं तथा सिद्धियों के दाता भगवान विष्णु इस तिथि के अधिदेवता है। चराचर प्राणियों सहित समस्त त्रिलोकी में इससे बढ़कर दूसरी कोई तिथि नहीं है। इसके पुण्य से मनुष्य तपस्वी, विद्वान और लक्ष्मीवान होता है। इसकी मैं कथा सुनाता हूँ, सुनो। <clears throat> Bhadravati नगरी में सुकेतु मान राजा राज्य करता था। उसकी स्त्री का नाम शैब्या था। वह निपूती होने के कारण चिंतित रहती थी। इस पुत्रहीन राजा के पितर रो रोकर पिंड लेते थे और सोचा करते थे, इसके बाद हमें कौन पिंड देगा। इधर राजा को भी राज्य वैभव से भी संतोष नहीं होता था। इसका एकमात्र कारण पुत्रहीन होना था। वह विचार करता था कि मेरे मरने पर मुझे कौन पिंड देगा। बिना पुत्र के पितरों और देवताओं से उरण नहीं हो सकते। जिस घर में पुत्र ना हो वहां सदैव अंधेरा ही रहता है। इसलिए मुझे पुत्र की प्राप्ति के लिए प्रयत्न करना चाहिए। पूर्व जन्म के कर्मों से ही इस जन्म में पुत्र धन आदि मिलते हैं। इस तरह राजा रात दिन इसी चिंता में लगा रहता था। एक दिन राजा ने अपना शरीर त्याग देने की सोची, परंतु विचार करने लगा कि आत्मघात करना महापाप है। राजा इस तरह मन में विचार कर एक दिन वन को चल दिया। राजा घोड़े पर सवार होकर वन में पक्षियों और वृक्षों को देखने लगा। सभी जीव अपने बच्चों के बीच में घूम रहे हैं। राजा को प्यास लगी, वह अत्यंत बेचैन होने लगा और पानी की तलाश में आगे बढ़ा। कुछ ही आगे जाने पर उसे एक सरोवर मिला। उस सरोवर के चारों तरफ मुनियों के आश्रम बने थे। उस समय राजा के दाहिने अंग फड़कने लगे। राजा मन में प्रसन्न होकर सरोवर के किनारे बैठे हुए मुनियों को देखकर घोड़े से उतरा और प्रणाम करके उनके सन्मुख बैठ गया।
इस पर राजा ने उनसे पूछा, हे मुनीश्वरों, आप कौन हैं और किस लिए यहाँ है सो कहो। मुनि बोले, हे राजन, आज पुत्र की इच्छा करने वाले को संतान देने वाली पुत्रदा एकादशी है। हम लोग विश्व देव हैं और इस सरोवर पर स्नान करने आए हैं। इस पर राजा बोले, हे मुनीश्वर, मेरे भी कोई पुत्र नहीं है। यदि आप मुझ पर प्रसन्न हो तो एक पुत्र का वरदान दीजिए। मुनि बोला, हे राजन, आज पुत्रदा एकादशी है, आप इसका अवश्य ही व्रत करें। भगवान की कृपा से आपके अवश्य ही पुत्र होगा। मुनि के वचनों के अनुसार राजा ने एकादशी का व्रत किया और द्वादशी को पारायण किया और मुनियों को प्रणाम करके अंत में अपने महल को वापस आया। अंत में रानी ने गर्भ धारण किया और नौ माह के पश्चात उसके एक पुत्र पैदा हुआ। वह राजकुमार अत्यंत वीर, धनवान, यशस्वी और प्रजा पालक हुआ। इसलिए राजन, पुत्रदा का उत्तम व्रत अवश्य करना चाहिए। मैंने लोगों के हित के लिए तुम्हारे सामने इसका वर्णन किया है। जो मनुष्य एकाग्रचित होकर पुत्रदा का व्रत करते हैं, वे इस लोक में पुत्र पाकर मृत्यु के पश्चात सर्वगामी होते हैं। इस महात्म्य को पढ़ने और सुनने से अग्निष्टोम यज्ञ का फल मिलता है। तो सभी जो पुत्र की इच्छा करते हैं या संतान प्राप्ति की इच्छा करते हैं, जरूर से पुत्रदा एकादशी का व्रत करें। तो चलिए जी, और जो भी आपने तुलसी या तुलसी माला या फूल या तिल ले रखे हैं, उसे भगवान के श्री चरणों में अर्पित कर दीजिए। श्रीमन नारायण नारायण नारायण। चलिए जी, अब सभी मैं एकादशी के नाम ले लेती हूँ। उत्पन्ना एकादशी, मोक्षदा एकादशी, सफला एकादशी, अब पौष मास की जो चल रही है पुत्रदा एकादशी। इससे जो अगली आएगी षटतिला एकादशी, जया एकादशी, विजया एकादशी, आमलकी एकादशी, पापमोचनी एकादशी, कामदा एकादशी, वरुथिनी एकादशी, मोहिनी एकादशी, अपरा एकादशी, निर्जला एकादशी, योगिनी एकादशी, देवशयनी एकादशी, कामिका एकादशी, पुत्रदा एकादशी, अजा एकादशी, परिवर्तनी एकादशी, इंदिरा एकादशी, पापांकुशा एकादशी, रमा एकादशी, प्रबोधनी एकादशी, पद्मिनी एकादशी और परमा एकादशी। जय श्री राधे। तो इस तरह से आप पुत्रदा एकादशी का व्रत करिए। श्री हरि आपकी जरूर से प्रार्थना सुनेंगे। जय श्री राधे। वीडियो अच्छी लगी हो, कथा अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर से करना। जय श्री राधे।